Hello, welcome to newaakar। मैं amanmishra आप सभी का आपके अपने परिवार न्यू आकार पे हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है, आपको बोला गया था कि मैथ और reasoning की लगातार वीडियोज आपको हमारे चैनल पे प्रोवाइड करवाई जाएंगी। उसी क्रम में कल आपको मैथमेटिक्स का पहला वीडियो मिल चुका है और reasoning जो है वो आज से आपको मिलना प्रारंभ होने वाला है। तो दुनिया की किसी भी परीक्षा में जिसमें मैथमेटिक्स और reasoning पूछी जाती है, वहाँ पर ये वीडियोज आपको समान रूप से उपयोगी होंगी। तो आप एक एक वीडियोज़ को देखेंगे और उसके बाद अगर आपको मन से पढ़ना है, पूरे सीक्वेंस से वीडियोज़ को देखने हैं, तो आप अपना नोट्स प्रिपेयर कर लेंगे। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए आगामी सभी परीक्षाओं के लिए UPP, UPSI, RPFSI, RPF constable, railway की समस्त परीक्षाएं जो आगे होने वाली हैं, इन सभी परीक्षाओं को मद्देनज़र आपके लिए यह एक सुनहरा बैच लाया गया है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। यूट्यूब पे आपको एक रुपये कहीं भी पे करने की आवश्यकता नहीं है इन दोनों विषयों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि अल्फ़ाबेटिकल सीरीज लिखा गया है। तो अंग्रेजी वर्णमाला से शुरू करते हुए हम पूरे reasoning को आपके पास एकदम सहज शब्दों में परोसने की कोशिश करेंगे और आप इन सारे चैप्टर्स का बढ़िया नोट्स बनाइएगा, प्रैक्टिस सेशन देखिएगा। इसके बाद आप देखेंगे कि आपको reasoning में अब कोई समस्या नहीं रह गई है। तो चलिए इसी आशा और उम्मीद के साथ आप आगामी परीक्षाओं में अपना एक स्थान बनाएंगे और इसी वर्ष 2024 के अंदर अंदर आप एक अच्छी जॉब पा रहे होंगे। आप इस वर्ष को अपना सफलता का वर्ष बनाइए। हमारी शुभकामनाएं, पूरे न्यू आकार की शुभकामनाएं आपके साथ हैं। इसी आशा और उम्मीद के साथ हम इस बैच की शुरुआत करते हैं, जिसमें आज हम अपना पहला टॉपिक अल्फ़ाबेटिकल सीरीज पढ़ेंगे। तो चलिए आप बढ़िया बढ़िया अक्षरों में लिख लीजिए अल्फ़ाबेटिकल सीरीज। कौन सी अल्फ़ाबेटिकल सीरीज? तो इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल सीरीज, यानी कि अंग्रेजी वर्णमाला सीरीज आपको पढ़ना है। तो अंग्रेजी वर्णमाला सीरीज यदि आपको पढ़ना है तो इसमें टोटल कितने टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बनते हैं ये पहले हम आपको दिखा देते हैं। उसके बाद उन प्रश्नों को हल करने के लिए आपको किन किन संसाधनों की जरूरत पड़ेगी, यानी कि क्या जान लें कि उन प्रश्नों में हम जल्दी से जल्दी अपना जवाब दे पाएँ। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम टाइप वन की बात करें तो इसमें आप पहले लिख लीजिए टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस, यानी कि प्रश्नों के प्रकार।
प्रश्नों के प्रकार क्या होंगे? तो प्रश्नों के प्रकार में सबसे पहला जो प्रकार होगा आपका, फर्स्ट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन जो होंगे वो आपके होंगे अंग्रेजी वर्णमाला के सीधे क्रम पे आधारित होंगे। अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रम। दूसरा जो होगा आपका वो होगा अंग्रेजी वर्णमाला का विपरीत क्रम। तीसरा जो होगा आपका वो होगा प्रथम अर्धांश विपरीत क्रम। चौथा जो टाइप होगा वह होगा आपका द्वितीय अर्धांश विपरीत क्रम। अभी आप इससे भयभीत ना होइएगा कि विपरीत क्या है, अर्धांश क्या है, द्वितीय अर्धांश क्या है, ये सारी बातें आगे आपको पता चल जाएंगी। ज़्यादा से ज़्यादा दस पाँच मिनट के अंदर आप इन सारी बातों में महारथी बन रहे होंगे। यदि आप देखें तो चौथे टाइप में हम पढ़ेंगे द्वितीय अर्धांश विपरीत क्रम। पांचवें में हम पढ़ेंगे दोनों अर्धांश विपरीत क्रम, दोनों अर्धांश विपरीत क्रम। छठवें में हम मध्य पद को पढ़ेंगे। मध्य पद, मध्य पद में हम दो तरह के प्रश्न पढ़ेंगे इसमें। इसमें एक तो होगा आपका बीच का अक्षर ज्ञात करना और दूसरा होगा बीच में कुल अक्षर ज्ञात करना। इन दो तरह की बातों को हम मध्य पद में पढ़ रहे होंगे। उसके बाद सातवें टाइप में हम पढ़ेंगे, छठवां हो गया मध्य पद, सातवां हो गया आपका इवन एंड ऑड सीरीज, यह सम और विषम सीरीज पे आधारित होगा। उसके बाद आठवें नंबर पे हम पढ़ेंगे अल्फा न्यूमेरिक सीरीज। और इस तरीके से ये संपूर्ण टॉपिक हमारा इतना टाइप्स ऑफ क्वेश्चन पढ़ने के बाद समाप्त हो रहा होगा। तो एक एक टाइप को शुरू करते हुए हम सारे टाइप्स ऑफ क्वेश्चन आपको बताएंगे और सारे टाइप्स पे आपकी एक विधिवत पकड़ बन जाएगी ये सारे वीडियोस देख लेने के बाद। लेकिन सबसे पहले इन टाइप्स पे चलने से पहले हमको यह पता होना चाहिए कि अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रम कहते किसको है, अंग्रेजी वर्णमाला का विपरीत क्रम कहते किसको है, अंग्रेजी वर्णमाला प्रथम अर्धांश विपरीत क्रम किसको कहते हैं, द्वितीय अर्धांश विपरीत क्रम किसको कहते हैं। ठीक, तो इन सारी बातों को जानने के लिए सबसे पहले हमको अल्फ़ाबेट के बारे में जानना जरूरी है। तो अब आप बढ़िया बढ़िया अक्षरों में लिखिए इंग्लिश अल्फ़ाबेट।
यदि बात करें इंग्लिश अल्फ़ाबेट की, तो अंग्रेजी का जो अल्फ़ाबेट होता है इसमें टोटल 26 लेटर्स होते हैं। 26 लेटर टोटल होते हैं हमारे अंग्रेजी के अल्फ़ाबेट में। वो कहाँ से कहाँ तक होता है? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ये हो गया हमारा अंग्रेजी का अल्फ़ाबेट। टोटल 26 लेटर होते हैं। यहाँ पे आप गिनेंगे तो ये टोटल 26 लेटर हैं। लेकिन क्या हमको ए बी सी डी पढ़ने की ज़रूरत है? अब आज अब जब आप इतने बड़े हो गए तो आपको ए बी सी डी तो आती ही है, हमको पता है, लेकिन आपको अभी तक A B C D E F G H ये सब याद है। अब आपको याद करना है कि वो किस नंबर पे आते हैं। तो सबसे पहले इसके नीचे इनके नंबर लिखिए। आप अपनी कॉपी में ऐसे ही एक एक बात जितनी हम आपको बता रहे हैं सब कुछ नोट डाउन कर लीजिएगा। अब यदि आप देखें तो ए से लेकर के जेड तक के नीचे उनके क्रमांक दिख रहे होंगे। सबसे पहला टाइप आपने यहाँ पे देखा है अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रम, फिर विपरीत क्रम, फिर प्रथम अर्धांश विपरीत क्रम। तो अब आप पहले देखिए कि सीधा होता क्या है। अब हम यदि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट की तरफ ऐसे ही मुंह करके खड़े हो जाएं तो हमारा बायां अंग्रेजी वर्णमाला का बायां होगा, हमारा दायां अंग्रेजी वर्णमाला का दायां होगा। तो इधर से यदि हम इधर देखें तो ये होता है बायां, और यदि इधर से इधर देखें तो ये होता है दायां। और यदि सीधा क्रम की बात करें तो ए बी सी डी आप किस तरफ से याद करते हैं? इस तरफ से चलते हुए ऐसे ही दाएं की तरफ जाते हैं, यानी कि ये लेफ्ट टू राइट जो होगा वो होगा हमारा अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रम। ऐसे ही जब आप इधर से इधर आएंगे यानी कि राइट टू लेफ्ट ये जो होगा ये होगा हमारा अंग्रेजी वर्णमाला का विपरीत क्रम। अब सीधा क्रम और विपरीत क्रम आप जान चुके होंगे। अब अर्धांश क्या होता है? टोटल 26 अल्फ़ाबेट आपको देखने को मिल रहे हैं। उन टोटल 26 अल्फ़ाबेट में 13-13 के समूहों को यदि हम बांट दें, यानी कि यहां से लेकर के यहां तक, इनको बोला जाएगा प्रथम अर्धांश। अंग्रेजी में इसको बोला जाता है फर्स्ट हाफ। और फिर इसके बाद यदि यहां से आप देखें और यहां से लेकर के यहां तक यदि आप देखेंगे तो इसको बोला जाता है सेकंड हाफ।
यानी कि द्वितीय अर्धांश। अब आपको समझ में आ गया होगा कि प्रथम अर्धांश क्या है, द्वितीय अर्धांश क्या है, सीधा क्रम क्या है और विपरीत क्रम क्या है। चार टाइप जो पहले आपको लिखे गए हैं वो इन्हीं पर आधारित होंगे। अब इन प्रश्नों को हल करने के लिए आपको अंग्रेजी वर्णमाला का क्रमांक याद होना अति आवश्यक है। तो अंग्रेजी वर्णमाला के क्रमांक को याद करने में आपके ये दो वर्ड्स हैं जो कि मदद करेंगे। जो कि पहला वर्ड हमारा जो होगा वो पाँच के टेबल पर आधारित होगा। पाँच के टेबल पर आधारित का मतलब यह है, पाँच का टेबल ऐसे ही लिखते चले जाइए, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, यानी कि ई का क्रमांक पाँच होता है। यहाँ पे आप चेक कर लीजिए, ई जहाँ भी होगा पाँच के नीचे ऊपर लिखा गया होगा। उसके बाद जे का दस होता है, ओ का पंद्रह, टी का ट्वेंटी, वाई का पच्चीस, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो आपको वही मिल रहा होगा। इसी प्रकार एक शब्द और होता है स्फिलोरक्स। स्फिलोरक्स जो होता है ये होता है हमारा तीन के टेबल पे। अब तीन के टेबल पे होने का मतलब क्या है कि तीन का टेबल आप लिखते चले जाइए, इनका क्रमांक आपको आगे ऐसे ही मिलता चला जाएगा। जैसे तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अट्ठारह, इक्कीस, चौबीस, यानी कि कुल मिला के यहाँ पे आपको पाँच मिले, यहाँ पे आपको आठ मिले। इन दोनों को यदि हम ऐड कर दें तो तेरह अल्फ़ाबेट जो होंगे वो आपको इन्हीं दो शब्दों से ही याद हो गए। कौन से शब्द? ई जो टी और स्फिलोरक्स। इन दोनों शब्दों से आपको तेरह अल्फ़ाबेट याद हो चुके हैं, बचे तेरह। इनको तो चाहो तो आप इनसे कंपेयर भी कर सकते हो कि सी का होता है तीन, अगर सी का तीन होता है तो डी उससे एक ज़्यादा है तो चार होता है, बी उससे एक कम है तो दो होता है। हालांकि इन सारी बातों को आपको नहीं अप्लाई करना है, आपको करना क्या है, आपको डायरेक्ट याद करना है। डायरेक्ट कैसे याद होगा, एक बार आप इसको नोट करिए तो हम आपको बताते हैं कि डायरेक्ट कैसे याद होगा। तो ये तेरह अल्फ़ाबेट आपको देखने को मिल रहे हैं, पाँच इधर मिले, आठ इधर मिले, टोटल तेरह हुए। आप इनको इन बातों से भी याद कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं याद करना है। तो कैसा याद करना है? याद ऐसा करना है जैसे आप लिख दिए जय श्री राम, अब जय श्री राम यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है, हमारे आराध्य प्रभु श्री राम जी। अब यहाँ पे इनके नीचे क्रमांक लिखना शुरू करिए। जय श्री राम लिखा गया है ऊपर, इसको यदि हम कोडिंग डिकोडिंग के लैंग्वेज में लिखें तो ऐसे लिख सकते हैं, दस, एक, पच्चीस, उन्नीस, आठ, अट्ठारह, पाँच, पाँच, अट्ठारह, एक, तेरह। बोलिए, ये शब्द भी आपका जय श्री राम होगा अगर आप कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो। इसको कौन समझ पाएगा? जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए पढ़ रहा होगा वही समझ पाएगा। अभी हम सिर्फ इसलिए यह लिखे हैं कि आप ये जान पाओ कि करना क्या है। आप कोई भी नाम ऐसे लिखो, फिर आप मान लीजिए रमेश लिख दिए। अब रमेश के नीचे उनका क्रमांक लिखिए अट्ठारह, एक, तेरह, पाँच, उन्नीस, आठ। ये क्या हो गया? रमेश का कोड हो गया। इसी प्रकार आप श्याम लिख दीजिए। अब श्याम के नीचे प्रैक्टिस करिए उन्नीस, आठ, पच्चीस, एक, तेरह। ये प्रैक्टिस तब तक करनी है जब तक कि आप ऐसे लिखने ना लगे जैसा कि हम आपको यहाँ पे लिख के दिखा रहे हैं। ठीक, ऐसे ही आप 10 से 15 20 मिनट प्रैक्टिस करेंगे तो अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के सारे क्रमांक आपको वर्बली याद हो जाएंगे, ये हमारी गारंटी है। ठीक, आप किसी भी ट्रिक का सहारा ना लीजिए, बाकी इनके फेस वैल्यू से भी आप कुछ अल्फ़ाबेट्स को याद कर सकते हैं। जैसे, जैसे आपको जी दिखता है तो जी को बढ़ाइए, ऐसे करिए सात दिखेगा। एफ दिखता है ऐसे करके उलट दीजिए इसको तो छः दिखेगा। पी को उलट दीजिए तो फिर सिक्स दिखेगा तो पी का सोलह होता है। ये सारी बातें होती हैं, लेकिन इसमें आपको इतना बड़ी बात नहीं है कि आपको इतना दिमाग लगाना की ज़रूरत पड़े कि ये सब चीज़ें जानिए आप तब जाके आपको अंग्रेजी का अल्फ़ाबेट याद हो। ऐसा तनिक भी नहीं है, ये बहुत ईजिली आपको याद हो सकता है और सिर्फ और सिर्फ आपको ऐसे ही प्रैक्टिस करना है। ये तो हो गया अंग्रेजी वर्णमाला के क्रमांक की बात। अब हमको देखना है अंग्रेजी वर्णमाला का विपरीत क्रमांक। तो आप बढ़िया से हेडिंग लगा लीजिए, विपरीत अक्षर ज्ञात करना। विपरीत अक्षर ज्ञात करना। विपरीत अक्षर ज्ञात करने में यदि हम देखें तो एक बात आपको याद रखने की जरूरत है, जब भी विपरीत अक्षर का क्रमांक आपको ज्ञात करना हो तो विपरीत अक्षर का क्रमांक बराबर होगा 27 माइनस दिए गए अक्षर का क्रमांक। इसका क्या मतलब है, यदि हमसे पूछ लिया जाए फॉर एग्जाम्पल कि ई का विपरीत अक्षर बराबर क्या होगा। तो ई का विपरीत अक्षर ज्ञात करने के लिए आपको 27 माइनस दिए गए अक्षर का क्रमांक करना होगा। अब दिए गए अक्षर के क्रमांक के स्थान पर दिया गया अक्षर क्या है, ई है, और ई का क्रमांक क्या होता है, इसीलिए हमने आपको बोल रखा है कि आपको क्रमांक याद करना ही पड़ेगा। अब 27 में से यदि आप 5 घटाएंगे तो आपको 22 प्राप्त होगा और 22 नंबर पे आता है वी। तो ई के विपरीत में कौन सा अक्षर आ रहा होगा, वी। ऐसे ही आप किसी अक्षर के विपरीत कौन सा अक्षर आएगा इस बात को जान सकते हैं इस तरीके का उपयोग करके। आप इतना नोट कीजिए। तो ये सारी बातें आपको समझ में आ रही होंगी और अक्षर का विपरीत अक्षर कैसे फार्मूला से निकालते हैं ये बात आपने यहाँ पे देख लिया, लेकिन फार्मूला नहीं लगाना है आपको। ये सारी अक्षर और विपरीत अक्षर की बातें वर्बली याद होनी चाहिए। तो एक तरफ लिख दीजिए अक्षर, बीच में रख दीजिए याद रखने योग्य बात, और फिर लिख दीजिए विपरीत अक्षर। अक्षर, फिर बीच में लिखना है याद रखने योग्य बात और फिर लिखना है विपरीत अक्षर। आइए हम आपको पूरा तेरह के विपरीत तेरह अक्षर कौन-कौन से होते हैं अभी आगे वाले ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच मिनटों के अंदर याद करवाते हैं। देखिए, ए को आप कह सकते हो ए जेड से जेड, बी का आप कह सकते हो बाय से वाई, सी का आप कह सकते हो यक्स और इसको आप याद कर सकते हो सिक्स से, डी का आप कह सकते हो डब्लू और इसको याद कर सकते हो आप ड्यू से, ई को आप लब से याद कर सकते हो, एल का होता है ओ और वी का होता है ई, तो ई का हो जाएगा वी। एफ का आप याद कर सकते हो उफ से, ये हो जाएगा यू. जी का आप याद कर सकते हो जी टी रोड से, जी का हो जाएगा टी। एच का आप याद कर सकते हो हाई स्कूल से, एच का हो जाएगा एस। आई का आप याद कर सकते हो इंडियन रेलवे से, आई का हो जाएगा आर। जे को आप याद कर सकते हो जोकर क्वीन से, जे का हो जाएगा क्यू, के को आप मशहूर पान मसाला दाने दाने में केसर का स्वाद कमला पसंद से के का हो जाएगा पी। इसी प्रकार आप फिर से यल का होता है ओ, इसको आप याद ही कर सकते हो लव से, और यम का होता है यन, इस बात को आप याद कर सकते हो मैन से। इस प्रकार तेरह अल्फ़ाबेट के विपरीत में जो तेरह अल्फ़ाबेट होते हैं वो आपके सामने हैं। बीच में कुछ याद रखने योग्य बातें लिख दी गई हैं, आप इसको कॉपी पर लिखिए और दो से तीन बार ऐसे ही रिवाइज कर लीजिए, ये सारी बातें आपको याद हो जाएंगी। कैसे रिवाइज करना है? ए का ए जेड से जेड होता है, बी का बाय से वाई होता है, सी का सिक्स से एक्स होता है, डी का डी से डब्ल्यू होता है, ई का लब से वी होता है, एफ का उप से यू होता है, जी का जी टी रोड से टी हो जाएगा, एच का हाई स्कूल से एस हो जाएगा, आई का इंडियन रेलवे से आर हो जाएगा, जे का जोकर क्वीन से क्यू हो जाएगा, के का कमला पसंद से पी हो जाएगा, एल का लब से ओ हो जाएगा और यम का मैन से एन हो जाएगा। ऐसे ही आप इस बात को एकदम बढ़िया से याद कर लीजिए। आज आगे के प्रश्नों को हल करने के लिए हमको पिछला क्या-क्या याद करना है, अंग्रेजी वर्णमाला का क्रमांक पूरा बढ़िया से याद कर लीजिए। अंग्रेजी वर्णमाला का ये जो विपरीत क्रमांक है इसको कल की क्लास होने से पहले आप बढ़िया से याद कर लीजिए। और उसके बाद हमने आपको बताया कि अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रमांक क्या होता है, लेफ्ट क्या होता है, राइट क्या होता है, ये बात आप बढ़िया से जान लिए। उसके बाद आपको प्रथम अर्धांश हमने बताया, द्वितीय अर्धांश हमने बताया। अब हम चलते हैं कि हम प्रश्नों को कैसे हल करेंगे। तो अपने अंग्रेजी वर्णमाला में हम प्रश्नों को हल करने के लिए एक रूल जानेंगे। रूल, रूल क्या है? जो आपको प्रश्न दिए जाएंगे वो जैसे आपसे बोला जाएगा यदि अंग्रेजी वर्णमाला को इस क्रम में रख दिया जाए, वो कोई भी क्रम हो सकता है, सीधा हो सकता है, विपरीत हो सकता है या प्रथम अर्धांश विपरीत हो सकता है। उसके बाद आपसे बोला जाएगा तो बाएं से बीसवें अक्षर के बाएं, पच्चीसवें अक्षर के दाएं, पांचवें अक्षर, तो ये बाएं से दाएं से जो ये बोला जा रहा है ये कुल चार तरीके से बोला जा सकता है। या तो बाएं से बाएं ही बोला जाएगा, या तो बाएं से दाएं बोला जाएगा, या दाएं से दाएं बोला जाएगा, या दाएं से बाएं बोला जाएगा। बोलिए क्या इसके अलावा भी कुछ बोला जा सकता है? जी नहीं। तो यदि अब इतना ही बोला जाएगा तो इसमें हम क्या करेंगे कि प्रश्नों का जवाब हम अच्छे से दे पाएंगे। तो आइए इसी को देख लेते हैं। जब इतनी बात आप जान चुके होंगे तो उसके बाद आप आगे के प्रश्नों को कितनी वर्बली हल कर पा रहे होंगे तो आप देखेंगे। यदि अब हम देखें तो जब भी आपको दो समान साइड दिखें तो हमेशा माइनस होगा। यल यल है माइनस। हिंदी के प्रश्न में पहले वाला लेना है, अंग्रेजी के प्रश्न में बाद वाला लेना है। यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग हिंदी वाले ही होंगे तो हम पहले वाला ही लेके लिख देते हैं। विपरीत दिखे तो आपको जोड़ना है, प्लस यल हो जाएगा। यहाँ पे दो समान है, माइनस साइड ली जाएगी पहले वाली तो माइनस का आर हो जाएगा।
आर और यल दोनों विपरीत हैं तो प्लस हो जाएगा और साइड पहले वाली लिखी जाएगी तो आर हो जाएगा। इस प्रकार इन चारों बातों को आप दिमाग में रख लीजिएगा। ये चाहे प्रथम अर्धांश हो, चाहे द्वितीय अर्धांश हो, चाहे सीधा क्रम हो, चाहे विपरीत क्रम हो, सब पर लागू होंगे। ये होगा हमारा गोल्डन रूल इस पूरे टॉपिक को हल करने के लिए। तो अब इसके बाद ये सारी बातें जान लेने के बाद किस तरीके से प्रश्न हमसे पूछा जाएगा, यह हम प्रश्नों के माध्यम से देखेंगे, जिसमें आप लिख लीजिए पहला टाइप अब हमारा अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रम। अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रम। अब सीधा क्रम क्या होगा? लेफ्ट टू राइट, यानी कि ए बी सी डी, ऐसे ही एक्स वाई जेड। ये है हमारा अंग्रेजी वर्णमाला का सीधा क्रम। अब इस पे कैसे कैसे प्रश्न बनेंगे, उनको हम कैसे हल करेंगे, ये हम आगे तभी बताएंगे जब आप पिछला जितना काम बोला गया है उतना कर लेंगे। यानी कि कल आप अंग्रेजी वर्णमाला का पूरा क्रमांक, विपरीत क्रमांक और जो मैंने आपको नियम लिखा है ये सब दिमाग में बैठा के आइएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम टाइप वन से शुरुआत करेंगे और आठ प्रकार के प्रश्नों को पढ़ने के बाद ये टॉपिक हमारा समाप्त हो जाएगा। तो ऐसे ही बने रहिए, लगातार पढ़ते रहिए, वीडियोज आपको मिलती रहेंगी और आगामी सभी परीक्षाओं में सुचारू रूप से, चाहे जो परीक्षाएं आपकी होंगी, चाहे वो यूपी पुलिस मान लीजिए, चाहे वो एमपी पुलिस मान लीजिए, बिहार पुलिस मान लीजिए, Rpfsi मान लीजिए, जिन परीक्षाओं में सभी एक दिवसीय परीक्षाएं या कोई भी परीक्षाएं जहां पे गणित और reasoning आती है, ये समान रूप से उपयोगी होने वाली श्रृंखला है। मैथ और reasoning दोनों आपको कंप्लीट प्रोवाइड करवा दी जाएगी। लगातार आप चैनल से बने रहिए, ऐसे ही पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।